कि अर्थोपेडिक डॉक्टर के लिए की कोर्स करना होता है कोर्स में अड्यो आज के सान सात एक अर्थोपेडिक डॉक्टर बनने के बाद हमें सहली किती मिलते हैं यानि कि सारी जानकार इस वीडियो में देने वाले हैं गर आप भी जानना चाहते हैं कि आर्थोपेडिक डॉक्टर कैसे बने तो वीडियो को अन तक ज़रूर देखें आई आज कि इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि आर्थोपेडिक क्या होता है दो उस्पे ही आपको ज्यादा फोकस किया जाता एंटीं कि हड़ीों से रहिट है यानिकि हड़ीों से रहिट है जो भी आपकी होती हैं मसल्सCalнос हो गशा करना होती है इसके अनुπαborत को इस में पढ़ाय जाती है यह आपको फोकस पर इसमें आपको हड़ीयों से रेड़ेटिज़ आपको बढ़ाई आती हैं अब आपको बताते हैं आप एक पैर्थोड़ यानि की आर्थोपेडिक डॉक्टर बनना चाहते हैं तो क्या करना होता है। तो दोस्तो एक orthopedic doctor मुख्षत है, घुटने अप कुल है, यानि कि आपके जो जॉइंस होते हैं, आपके कोहनी वगर होती हैं, पैरोसो सम्मध्री जो हड़ियां होती हैं, कंधे और कोहनी हो गई, हाथों के सम्मध्री जो हड़ियां हो गई, रीड की हड़ियां से बिबारिय होती है उन सबका इलाज करने के लिए एक अर्थोपैडिक डॉक्तर की चरुध पड़ती है अब आपको बताते हैं कि आपको प्रेक्टिस होती है उसमें कितने प्रकार होते हैं जैसे कि बताते हैं कि orthopedic doctor कैसे बनते हैं और कौन सी skills आपके अंदर होनी आने वारे हैं जोस्ते हैं कि orthopedic doctor बनने करें communication skills आने के बाद की चाहिए इसके अलावा आपको emotional intelligence आप होने चाहिए problems आप इसके बाद attentive to detailed skills इसके बाद आपको designing में की skills तो यह कुछ skills होनी चाहिए जो आप एक orthopedic doctor बनने के लिए काफी ज़्यादा demanding होती है अब बात करते हैं कि मुख्य काम क्या होता है एक orthopedic doctor का यह तो हमने आपको बता दी है यह doctor है इसके साथ साथ हड़ीों में tumor हो गया तो उसका इलाज करते हैं तो आप जो इसके आप जो कारिकरने होते हैं आर्थोपेडिक लगों एक orthopedic doctor बनने के लिए चाहितकर करने के लिए आपका पास होना चाहिए 12th के सांस साथ आपका होना चाहिए PCV और कम से कम 60% मार्क होना चाहिए तो यह सार आपका 12th में होना चाहिए इसके सांसाथ आपको Physics, Chemistry, Biology, Math के सांसाथ Graduation में भी आपको अपना MBA course को करना होता है MBBS को कोर्स होता है उसमें एडमिशन के लिए नीट एकजाम के लिए करना होता है जिसके बारे में आपको आगे बताएंगे MBBS कोर्स के डिगरी के सांसाथ आपके पास MD कोर्स के डिगरी होनी चाहिए वो भी orthopedic doctor जो भी specialist फिल्ड होती है उसके अंदर आपके अंदर MD course आपको करना होता है अब आपको बताते हैं कि TOLS से लेकर एक आर्थोपैडिक डॉक्टर कैसी बनती हैं दोस्तों एक आर्थोपैडिक डॉक्टर बनने के लिए सबसे पहले अपना TOLS पास कर ले TOLS जैसी आप पास कर लेते हैं इसके बाद आपको अपना graduation complete करना होता है जो की MBBS course होता है जिसके लिए neat exam देना compulsory होता है इसके साथ-साथ neat exam को देने के लिए 12 में PCB और कम से कम 50-60% मारक आपे मांगा जाता है जैसी आप अपना 12 पास कर लेते हैं देना आपको admission लेना होता है इसके बाद आपको किसी भी आप hospital में या फिर आप government या फिर private hospital में एक orthopedic doctor बन के कारिक कर सकते हैं तो यह पुरा process होता है orthopedic doctor बनने का अब आपको बताते हैं कि orthopedic doctor बनने के बाद आपको कितनी celli वगर आपे मिलती है दोस्ता orthopedic course करने के बाद कई सारे job आप पासकते हैं कि therapist बन सकते है जिनके ले अपकी अपकी जाप सकते हैं उसमें पर मन्थली के भी आप याप Okayrape Singapore 1995 कि ऐसके है scripturesों के लेकिना आपको करने के बाद I hope आप समझ कहोंगे कि arthropatic doctor क्या होते हैं कैसे बनते हैं काम क्या होता है कौन सा course करना होता है सालीव अगरे क्या होती है सारी जानकार इस वी count है वी टे दिए है वीरो से रेटर आप के मन में खोड़ भी question हो कोई भी question हो तो comment करके पूसे हो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिन